तो फाइनली 7 महीने बाद RBI ने बैंक ऑफ़ बरोदा के BOB world application में लगाए प्रतिबंध को हटा दिया है। अब बैंक ऑफ़ बरोदा के BOB world application में नए ग्राहक जुड़ सकते हैं और उस ऐप को इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रतिबंध कब हटा है और इसमें नए ग्राहक किस प्रकार जुड़ सकते हैं। सारी जानकारी आपको एक ही वीडियो मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। नमस्कार, मेरा नाम मनीष प्रजापति, आप सभी का एक बार फिर से welcome एक न्यू वीडियो में। चैनल पर अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर कर देना। आपको हम बता दें, RBI ने 10 अक्टूबर 2023 को बैंक ऑफ़ बरोदा के BOB world application पर तत्काल प्रभाव से नए ग्राहक जुड़ने से रोक लगा दी थी। बैंक ऑफ़ बरोदा पर कुछ गंभीर आरोप लगे थे, जिसमें कुछ ऐसी जानकारी सामने निकल के आई थी कि बैंक ऑफ़ बरोदा के जो कर्मचारी थे उन्होंने कस्टमर की विदाउट परमिशन के बैंक ऑफ़ बरोदा के BOB world application में ग्राहकों के अकाउंट बनाना शुरू कर दिए थे और अपना टारगेट पूरा करने के लिए यह सब किया गया था, जिसके चलते बहुत सारे लोगों के अकाउंट में फ्रॉड भी हुआ था। इसके बाद जब कंप्लेंट की गई और इसकी RBI ने जांच की तो यह बात सच पाई गई। इसके बाद 10 अक्टूबर 2023 को RBI ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की, जिसमें यह बताया कि BOB world application पर अब तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है, नए ग्राहक उसमें अब नहीं जुड़ सकते हैं। इसके बाद से ही बैंक ऑफ़ बरोदा के ग्राहकों के लिए बड़ी समस्या बन चुकी थी। जो लोग अपना खाता खुलवा रहे थे वो मोबाइल बैंकिंग यूज नहीं कर पा रहे थे और जिन लोगों का पहले से अकाउंट था और उन्होंने मोबाइल बैंकिंग इस्तेमाल नहीं की थी फर्स्ट टाइम, तो वो भी अपना अकाउंट नहीं बना पा रहे थे। लेकिन अब बैंक ऑफ़ बरोदा के सभी ग्राहकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। 8 मई 2024 को RBI ने बताया कि BOB world application पर जो प्रतिबंध लगाया गया था उसको रिमूव कर दिया है। मतलब अब नया ग्राहक बैंक ऑफ़ बरोदा के BOB world application से अपना एक नया सेविंग अकाउंट ओपन कर सकता है। इसी के साथ नए ग्राहक जुड़ सकते हैं जिसमें वो अपना मोबाइल बैंकिंग यूज कर सकते हैं। और अगर कोई ऐसा ग्राहक है जिसने लगे हुए प्रतिबंध के समय में अपना अकाउंट ओपन किया था बैंक में, तो वो भी अपने BOB world application में नया अकाउंट बना सकते हैं। हमने भी इस पर एक वीडियो बनाया था, बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो में कमेंट किया था कि यह प्रतिबंध कब तक हटेगा, अगर प्रतिबंध हटता है तो आप हमें अपडेट जरूर करिएगा। वैसे आपको हम बता दें, किसी बैंक में मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन से हम अपने बहुत सारे काम कर सकते हैं, जिसकी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, बैलेंस की इंक्वायरी कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी चीज अपडेट करना है, इसकी मोबाइल नंबर अपडेट करना हुआ या कुछ और केवाईसी वगैरह करना हुआ, सीकेवाईसी वगैरह करना हुआ, इस प्रकार के बहुत सारे काम हम अपने किसी बैंक में मोबाइल बैंकिंग ऐप द्वारा कर सकते हैं। लेकिन सोचिए, किसी बैंक का अगर मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन में नए ग्राहक जोड़ने पर रोक लगा दी जाए तो कितनी बड़ी समस्या बन जाएगी। और यह समस्या बैंक ऑफ़ बरोदा के ग्राहकों के लिए बन चुकी थी। लेकिन अब राहत की बात है कि यह प्रतिबंध हटा दिया गया है और आप अब बहुत सारी सर्विस का लाभ घर बैठे बैठे ले सकते हैं। अगर आपका अकाउंट है बैंक ऑफ़ बरोदा में तो आपको प्ले स्टोर से अपना जो BOB world application है उसको डाउनलोड कर लेना है और उसमें अपना जो नया अकाउंट है वो बना लेना है। अगर पहले से अकाउंट है तो आप उसको लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप इस इंतजार में थे कि जैसे ये प्रतिबंध हटे उसके बाद हम बैंक ऑफ़ बरोदा का एक जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करेंगे, तो जी आपके लिए बिल्कुल गुड न्यूज है, आप अपना जीरो बैलेंस अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। क्योंकि बैंक ऑफ़ बरोदा में एक जीरो बैलेंस अकाउंट आता है B3 series के नाम से, लेकिन वो अकाउंट मोबाइल बैंकिंग ऐप द्वारा ही खुलता था, इसलिए बड़ी समस्या थी, लोग अपना अकाउंट भी ओपन नहीं कर पा रहे थे। तो अब आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आप पहले से बैंक ऑफ़ बरोदा का ये एप्लीकेशन मोबाइल में रखे हैं तो उसको हटा दीजिएगा और नया वाला एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसको अपडेट करिएगा। इसके बाद अपना जो अकाउंट है बनाइएगा, आपका अकाउंट बन जाएगा। RBI की तरफ से इस एप्लीकेशन में लगाया गया प्रतिबंध 8 मई 2024 को हटा दिया गया है। तो अब आप पूरी तरीके से BOB world application को यूज कर सकते हो। देखिए, किसी भी बैंक पर ऐसी कार्रवाई करना बिल्कुल उचित है। अगर इस प्रकार के गंभीर आरोप जब लगे हैं बैंक ऑफ़ बरोदा पर तो इसकी सजा बिल्कुल भुगतना जरूरी थी और इस सजा भुगतने के बाद RBI ने बैंक ऑफ़ बरोदा को राहत दी है। अगर RBI इस प्रकार की कार्रवाई नहीं करेगा तो बैंकिंग सिस्टम बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि बैंक अपनी मनमानी करेंगे। RBI जब भी किसी एनबीएफसी कंपनी पर, बैंक पर या किसी एप्लीकेशन पर कोई एक्शन लेता है तो इसके पीछे बहुत बड़ी बात होती है। बैंक ऑफ़ बरोदा ने इतनी बड़ी गलती की थी, सोचिए कि आपका बैंक ऑफ़ बरोदा में अकाउंट हो और आपको पता ही न चले और आपका मोबाइल बैंकिंग एक्टिव हो जाए, आपके अकाउंट से मोबाइल नंबर चेंज हो जाए, दूसरा मोबाइल नंबर लिंक हो जाए और आपके नाम से मोबाइल बैंकिंग चालू हो जाए। इस बात को आप जानते हैं, किसी बैंक में मोबाइल बैंकिंग चालू होना मतलब पूरा अकाउंट का एक्सेस चला जाना, और ये कस्टमर के साथ हुआ है। बहुत सारे लोगों ने कंप्लेंट की थी RBI को कि हमारे मोबाइल बैंकिंग चालू हो चुके हैं लेकिन हमको पता ही नहीं है। क्यों किए गए थे? क्योंकि बैंक ऑफ़ बरोदा के जो कर्मचारी हैं उनको बैंक की तरफ से टारगेट मिला था कि आपको इतने मोबाइल बैंकिंग ऐप डाउनलोड कराना है लोगों के 150 जो भी हैं, तो जितने ग्राहक कर्मचारियों को मिले जनमीन वो तो उन्होंने खुद कर दिए, लेकिन टारगेट पूरा करने के लिए जब कुछ नहीं मिला तो फिर उन्होंने क्या है कि विदाउट कस्टमर की परमिशन के ही लोगों के अकाउंट बनाना शुरू कर दिए थे। इसलिए जो है यहाँ पर कार्रवाई की गई थी। लेकिन अब फाइनली जो प्रतिबंध था बैंक ऑफ़ बरोदा पर यह हटा दिया गया है, आप BOB world application use कर सकते हैं। ये जानकारी कैसे लगी आपके लिए कमेंट कर देना और इस वीडियो को खास करके आप अधिक से अधिक शेयर करिएगा ताकि जिन लोगों के बैंक ऑफ़ बरोदा में अकाउंट है और वो मोबाइल बैंकिंग यूज नहीं कर पा रहे हैं तो वो भी इसको इस्तेमाल कर पाए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।